हाँ तो बच्चों जैसे अपना भी डिसकस कर रहे थे लाइफ मनेजमेंट के पार्ट वन में हम लोगों ने काफी डिसकस किया कि किस तरह से अपना डिली रोटीन होना चाहिए और फिर अपन सेकर्ड में डिसकस किये कि क्या नियूट्रिशन्स लेने चाहिए कि इस्टूडेंट लाइफ में क्या खाना बेथर है और क्या स्टेविल नहीं है उसी सिलसले में लाइफ मारेजमेंट पार्ट थ्री में जो मैंसोस कर रहा हूं यह मेरे खुद के ब्यक्तिकत एक्स्पिरियन्स से ब्यक्तिकर विचार हो सकते हैं और दोसरों के अलग भी हो सक जैसे कि हमारा रोटीन अच्छा हो गया हम सही समय पर उठना और अपना रोटीन स्टार्ट कर दिये फिर उसके बाद से कंड अपना नूट्रिशन क्या लेने हैं किस तरीके से लेने हैं वह हमने कर लिया तो जो तीसरा मैं महसूस करता हूं जो सबसे महत्पूर्ण पार्ट है यह चात्र जीवन का सबसे महत्पूर्ण पहलू है चरित नर्माड जो है सबसे महत्पूर्ण पहलू है और इस पे जो मैं मैं देखता हूं कि इसको प्रहॉबित करने वाले जो कारक होते हैं इसको जो चीजे प्रहॉबित करती है उस पे सबसे महत्पूर्ण रोल होता है त जो आते जाते हैं जिनके भी बच्चा बड़ा होता है और ज्यादातर चरित्र नर्माण में जो एज है वो लगभग दो से तीन साल से बच्चे की बात अगर अपन करें तो 12, 14, 15 अधिक्तम साथ में आठ में तक का बच्चा जो है 15 साल तक का बच्चा जो है उसका जो भी करेक्टर नर्माण होना होता है लगभग समपूर हो चुका होता है इस Tonight के आते आते हैं तो इसमें जो सबसे महतपूर भूमी का होती हो पैरेंस की होती है माता पिता किस तरह से बिहार करते हैं किस तरह से वो बच्चे से डिसकस करते हैं किस तरह से वो जो अपने परिचन है उनसे डिसकस करते हैं कैसा बिहार रखते हैं और साथ में उन लोगों से कैसा बिहार रखते हैं इनके पास आते जाते हैं या जिनके संपर्क में है वो इन सबी चीजों का चात्र जीवन में इस स्टूडेंट पर जो है इन सब चीजों का फर्क पड़ता है तो इस पर पैरेंट्स को बड़ा ध्यान देके और बच्ची का करेक्टर डबलामेंट पर और बाते करने चाहिए जिस तरीके से हम वहार करेंगे वाते करेंगे वही बच्चा भी जीखेगा हम सोचते हैं कि कई बार के हम तो बड़े हैं इस तरह से कर रहे हैं और उसको हम जिखा लेंगे तो पॉसिविली नहीं क्योंकि वह जो देखेगा वह ही करेगा दूसरा जो सबसे महत्पूर्ण और कारण है वो होता है दोस्त मित्र जिनके संपर्क में बच्चा पलता बड़ा होता है तो इनका भी बड़ा जीवन में रोल होता है जो मित्र बनते हैं दोस्त बनते हैं और खासकर पच्वी छट्वी आठ्वी तक जो बच्चे दोस्त होते पूरिजों का अच्छे चरित्र का या खराब चरित्र का भी बच्चे के मनोबित्र nú पर अच्छे दोस्त को भी अच्छा वणा का ठीक नहीं उस तरह से मिल जाते हैं तो दीरे दीरे देखता हूँ कि अच्छे से अच्छा बच्चा भी जाके वो 910 तक जाके बिगड़ जाता है तो दूसरा रोल है छातर जीवन में मित्रता का तो बच्चों में डिसकस करूँगा कि मित्र का चुनाओ बड़ा सोच समझ करें दोस्त जिसको ही बनाएं तो बहुत पहले सोचे समझें परकें और उससे विचार आपके जम मिलें और वो और सबसे जो ज्यादा बच्चों में इसका फर्क पढ़ता मैं देखा कि उसके पास ये खासकर 56,78 के जो बच्चे है कि उसके पास गाड़ी से छोड़ने वाला कोई आदमी है वो थोड़ा सा पैसे रखता है वो अच्छे कपड़े पहनता है और वो अच्छी साइकल लेके चलता है तो उससे लोग अट्रक्ट ह कि उससे दोस्ती कर लेते हैं बनस्पत इसके होना क्या चाहिए था कि उसका चरित्र कैसा है पढ़ने में कैसा है उसका बोल चाल उसका भाव कैसा है लोगों से किस तरह वो पेस आता है वो देख के करना था पर ये बच्चे जो 10-12 साल के होते हैं उनमें इतनी मैचूर्टी होती नहीं है वो इतना सब टेस्ट करके और फिर दोस्ती का देखते नहीं है उनको जो सीधी सीधी चीज़े अट्रक कर लेती है उनी से वह अपने दोस्त बना लेते हैं बाद में भले हूं महसूस हो पर इस तरह से करके ये दूसरा पहलू भी बड़ा भात पोड़ होता है जो तीसरा पहलू प्रहावित कर रहा है इस समय मैं देख रहा हूं ये मुबाइल और मीडिया बहुत ज्यादा प्रहावित कर रहा है बच्चों को तो मोबाइल से दूरी थोड़ा सा बनाने के जरूत है क्योंकि क्या होता है जिस तरह किसी चीज़ें वहां देखते हैं जै तो तरह बंदा करते हैं। उस तरह काम करने के एक्ष्छा पैदा होती है। क्योंकि फिल्म के नियुक्त हिरो अपने जिंदिदिगी के भी कुछ लोग Ein정 को BET लेती है तो आज़कल हिरो क्या कर रहे है तो आज कल कि रिरो क्या है मैं देख रहा हूं गुटका तमाखो के लिए प्रिरीद करते हैं उसका एड कर रहे होती है अब ये मीडिया से दूरी कैसे बनाए अब क्या है कि गयवालों ने बोला भाई ये ठीक नहीं है तो उनने देखा कि वो तो कर रहा है तो कई बच्चे तो पैसे लेके उसका एड कर रहा है वह नेशनल टीम का देखो प् प्रचार करने के लिए पैसा ले रहा है लेकिन इन चीजों का बच्चों की जिंदगी में बड़ा फर्क पड़ता है कि फिल्लों को फिल्म है आपके सीरियल से इनका बड़ा फर्क पड़ता है जैसे आज मैं पिछले दस सालों के अंदर देखा बदलाओ जो है बहुत सारा आ गया है पहले में फिल्म में होती थी जिसमें मनोरंजन होता था और बिना एक भी लड़ाई जगड़े के पूरी फिल्म कटम हो जाती थी कि आज तो देखिए हर फिल्म में सिर्फ लड़ाई जगड़ा धार और बितनी भी गलत चीजये आप कह सकते हैं जिनके की आप कल्पना भी नहीं करते तो पूरी चीज़े फिल्म में रहती है फिल्म में तो शोड़े यह सीरियल आते हैं आजकल वह सीरिलों में पूरी ची दिखाएंगे और फिर कल्ठबना करेंगे कि ऊपर्गेगी करोई ह 괜찮े चैजिसा कि सुछने की बात है ला हम सुनभा रहे हैं उसको बार-बार-बार-बार राम-राम-राम सुनभाएंगे तो उसका फरक आएगा अब उसको मैं यह वह तो वो जिस तरह से फिल्मों में ओंट रहा हो तो फिर क्या करेगा हो इसका रिफ्लेक्षन होगा हम भक्ति दिखाते हैं अच्छे संस्कार दिखाते हैं बड़ों का सम्मान आधर और अनुसासन दिखाते हैं ब्रहमचर निखाते हैं सब माताएं जितनी भी दुनिया में इस तरी जाती है बड़ी है तो मा है बराबर की बेहन है और पत्नी है यह दिखाते हैं तो उसका फर्क पड़ता है और मीडिया सीरियल्स क्या दिखा रहे हैं किसी के कोई संबंधी किसी से नहीं किसी से कुछ भी किसी के संबंध बन जा र को फिल्म को कुछ भी उसके अंदर कंटेंट्स जला होता है मानेता मिल जाती है दडले से वह परोसा जा रहा दिखाया जा रहा है उसके बाद फिर आखरी में देखते हैं कि मोबाइल हर घर घर में हैं अब बच्चा फिक्स में हैं आपने उसको दे बोला भी यह जाओ मैत का एक्जामपिल ले लिजे कि वह देखके जा रहा कि मैंसुरेशन में या फ्रक्सर में मुझे नहीं बन रहा है गूगल करता है ऐसे बैठा हुआ कोई वहां पर कोई गल्स दिखती है फिर आगे बोलता है मुझे क्लिक करें फिर आगे बोलता है यह खेले पिर और चीजे देखनी हैं तो इसको क्लिक करिए इसको डाउनलोड करिए अब इस उमर का बच्चा जिसका मांसिक विकास संपूर्ण नहीं हुआ है फिप सीक सेवाने एक ना इंटेन तक इनका चरित निर्मान मस्तिस का पूरा विकास नहीं हुआ होता है आइडिया होता है इनको गलत सही क्या है लेकिन कुछ ऐसी चीजे होती है जो मन को पसंद आती है तो अट्रक करती है बच्चो का कोई दोस भी होता है इसमें समाज का दोस है इसमें मीडिया का दोस है इसमें हम जो बड़े बुजरुग जो इसके लिए responsible हैं इन content को देने के लिए वह पूरी तरीके और झेल हूं। तो मैं आपको उसका उपाय बता सकता हूं कि इसके भाद भी हम ऐसे बчи जहिए है न है तो आडोर तो माता पिता की भूमिका है कि वह अच्छे से बात्चित करें में अच्छा ख्यार करें बच्छों से पेस अएं खुद भी आप करके बात करें हम कई बार तुम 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 कि तुम बोल रहें और बच्चों से बोलते हैं कि मुझे वह आप प्रे पैसे सब्भू है अच्छा महवल रखें पढ़ाही काम करें चलेगा लेकिन उसका चरत्र उसका बाचित का तर्व तरीका और लोगों के सामने पेस आने का तरीका बेतर होना चाहिए देखिए आज को काम बहुत सारे मिलने वाली जीवन आपन के लिए पैसेों की तंगी किसी को नहीं आने वाली बहुत अच्छा समय आ गया है कि दूसरा पहलो जो हमने डिसकस किया कि दोस्तों का चुना बहुत अच्छे से करें उसमें पैरेंट्स की भूमिका है कि वह पता लगाएं वाई क कौन इसका दोस्त है किस तरह सुका चरित रहे किस घर में रहता है कि कैसे उनके माता पिता है इस तरह से हमारी रिस्पांसमिल्ट है कि हम उनको इस चीज समझाएं तीसरा चीज क्या है कि हम जैसे हमने मीडिया की बात की अभी हमने सीरियल्स की टीवी की बात करी इनको मिल तो ठीक है अब इनी परिस्टियों में हम क्या कर सकते हैं तो सबसे पहला तो क्या करिए इस तरह से जितने भी एप हों कभी डाउनलोड करें सिर्फ अपने काम की चीजों को रखिए जो आपका एक दो कुछ जैसे पढ़ने में कोई मिल सकती है तो चीजी रखिए कितने मैसेज है उसको समझिये मत इग्नोर करिए अदत बनाई अपने आपको इस टांग बनाना पड़ेगा लड़ाई जगडे वाली फिल्म है इस तरह से उड़ पटांग कोई करेक्टर वाली फिल्म है उसको यह समझिये मैंड में ऐसा समझिये कि यह तो हमारे खिलाफ है यह सही नहीं है तो दिखाया जा रहा है कि के वर हम भाव भी भूर हो जाते हैं देखते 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 ऐसा मैसूस होता है बिलकुल प्रैक्टि वास्तिविक्ता नहीं है और आप जब समझदार बन जाओए तो आपको कोई वेवकूफ नहीं बना पाएगा चाहिए वह मोबाइल वाला हो चाहिए मेडिया वाला हो सब जगह पे आच्छा है फेस्बुक की टोटर और पता नहीं क्या-क्या तो आ गया है इन सब में कोई एड वही काम अच्छी चीज़े काम दिखाता है गलत चीजे ज्यादर दिखा रहा है इसे समाज हमारा बरवाद और बच्चे तो क्या है कि बच्चे तो बगवान का रूप होती हैं कि उनको सही गलत की जनकारी होती नहीं है और वो उस दलदल में फस जाते कई बार कि कई सारे बच्चे अभी last free fire और pubg, pubg क्या game aim में भी बहुत सारे पैसा लुटा दिये, parents से discuss हुआ, हूँ लोगों ने बताया, तो बच्चों को idea नहीं तो parents लोगा इसका care करेंगी, बच्चा अगर mobile में ने दिया है, तो किन contents को देख रहा है, क्या वो यूज कर रहा है, वो आ side effects होंगे, इससे आपको नुकसान होता है, आप सिर्फ अपना ये कर सकते हैं, आप ज्यादा तर parents से असा भी कर सकते हैं, चाइड लाग डाल दें उसमें, कुछ एक दो चीज़ें जो उनको बच्चों को जरूरी रहता है, उनके एप हैं या उनकी पढ़ाई से related कोई चीज उनको सही गलत का बताईए, उनको सही क्या है, गलत क्या है, क्या गलत चीज़ें परोसी जा रहे ही, क्या दुनिया में गलत हो रहा है, क्या सही हो रहा है, किन चीज़ों का आपके जीवन में side effects होंगे, उससे नुकसान क्या होंगे, क्या फाइदे होंगे, उनका discuss करें, मु मीडिया और ये चैनल और इन सब के बहकावी में आएगा और इस्टेप बाइस्टेप उनको सही रास्ता बताते जाएं एक हर चीज का एक उमर है ऐसा ही नहीं कि को आप कुछ ऐसी चीजे बता रहें जो समझी न पाए तो उसके गला साइड इफेक्ट्स हों तो जैसी जैसी एज बढ़ती जाए तो कुछ बच्चियां हैं उनकी काउंसिलिंग मा कर सकती हैं उससे रिलेटेड पूरी जानकारी उनको दे सकती हैं बीच-बिच्वा डिसकस क कर सकती हैं मा दोस्त बन सकती हैं पापा हैं तो वह अपने बच्चों के दोस्त बन सकते हैं और स्टेप बाइस्टेप बस आपको इतनी चीजे जरूर समझानी हैं उनको कि बेटा देखो यह गलत रास्ता है और यह सही रास्ता है इस गलत रास्ते के परिणाम यह हैं लोग कोई चमतकार नहीं होगे आपने आज एक दिन बैट लिया उनको समझा दिया और उनसे डिसकस कर लिया तो कोई काम होने वाले रेगुलर बेसेस पर आप यह टाइम बना लें कुछ ऐसे परेंसे जो बाहर रहते हैं हपते में आते हैं तो सटरड़े संड़े दो दिन उनकी बढ़ते हैं और आजकल तो बच्चे बड़े जल्दी जो है मैच्योर भी हो रहे हैं कम उमर में चीज़ें समझ जा रहे हैं और मिच्योटी लेबिल भी जादा आ रहा है तो लगभग 10-15 साल 15 साल तक के बच्चे चीज़ें समझना सुरू कर देते हैं और सही डंक से उनको सेटिंग सेट करिए कि भाई मुझे इस तरीके से उठना है जगना है पढ़ना है सोना है खेलना है जो भी एजिकल करिए सब कुछ करिए एक सिस्टमेटिक लाइफ का बनाना आपको तब आपको लाइफ आपकी अच्छी होगी फिर दूसरे स्टेप में आपको निट्रिश जो है बढ़िया हो और मैं बिल्कुल टिप टाप विल अप टो डेट माइंड मेरा काम करें और एक्टिव रहूं में अपने पढ़ाई में 33 परशन मिल्स की एट आवर्स का टाइम टेल भी आप उसमें बना सकते हैं अपने इस्टडी के लिए बाकी दूसरी चीजों के लिए गेम्स के लिए नेचर के साथ रहिए वो कर सकते हैं और तीसरा जो हमने अभी डिसकस किया इस तीसरे वाले पार्ट में चरित निर्वान तो ये तो जीवन का सबसे महत्पूर्ण ही पहलो है और इस पर मैं दो तीन एक्जामपिल भी आपको बता देता हूं जैसे हम लोग परवसराम जी की बात करते हैं उनके बसिस्ट जी गुरू थे और परवसराम जी गुरू थे और उनकी माताओं ने पीता ने भी बड़े अच्छे संसकार किये थे कि जिस तरह से आजकल के लड़कों को तो बोल दिया जा भई तुम घर और छोड़के तुमको जाना है तो बोलेंगे अच्छा मैं केस कर दूगा भी तुम्हारे खिलाब मेरा तो अधिकार है लेकिन उनने क्या किया कि फिर दूसरा एक्जांपिल आप भगवान कृष्ण का देख सकते हैं एक ऐसा बच्चा जो जेल में पैदा हुआ जहांप एतने सारे प्रहरी हैं और किस तरह से अपने लाइफ का स्ट्रगल करके अपने आपको किस तरह से इस्थापित किया कि जिनको हम बात में भगवान कृष्ण के नाम से जानते हैं माभरत में बड़ी भूमी का थी इनकी और आप गीता तो आप सुनी रहे होंगे जो संसार का मुझे लगता है हर प्रॉलम का समधा हर दिकत का समधान गीता में अगर आप पढ़ते हैं देखते हैं आप चोटी बुक ले सकते हैं टेन रुपीस की मिल जाती है साट महिंदी में दिया हुए आप उससे एक पेस डेली भी पढ़के उससे काफी चीजी सीख सकते हैं और नजाने धेरों कितने नाम हैं आप गां तो माने ऐसे संसकार डेबलब किया कि वह इतना बड़ा पेसवासमराज बनाया हुए तो इस तरह से नजाने कितने धेरों एक्जामपिल हैं भी मैं बैठ हूंगा बात करने तो और घंटों हम एक्जामपिल ही बता सकते हैं तो बच्चो लास्ट में एक दो चीजें और कहन चाहूंगा मैं कि आपको खुद ही करना है कुछ जो भी करना है ना तो आपको मता पिदा सिर्फ क्या करेंगे आपको financial help कर सकते हैं और आपको guide कर सकते हैं जिंदगी में आप अपना लक्ष बनाए और लक्ष के पीछे चलिए सुभास्चंद बोसको किसी ने नहीं बोला कि जाओ बेटा सेना का निर्माण करो गांधी जे कोई नहीं बोला कि जो बेटा ये कोट पैंट उतारो और धोती पहनो खुद से ही किया है जिन लोगों ने किया है भगत सिंग राजगुरु को उनके मम्मी पापा नहीं बोले जाओ काकोरी कांड करना और फिर फासी पे छोल ज इसके लिए अपने लिए दुनिया के लिए जिन लोगों ने भी किया है को खुद से ही अंदर से एक आवाज आई है और फिर मेहंती बने हैं और जुनून आया है फिरो ने करके दिखाया है तो बच्चों लास्ट में इतना ही कहना चाहूंगा आप भी अपने अंदर जुन है आप यह करके जा सकते हैं जरूर ध्यान रखना है हमेशा ध्यान रखना कि जो भी काम करना नोकरी करना पढ़ाई करना कभी पैसे के लिए मत करना पैसा तो आपके पीछे आएगा ही आपको सुभिधाएं मिलेंगी अगर आप डाक्टर बनते हैं तो आपको सेलरी लेकिन आप कभी ये लक्ष बना के पढ़ाई मत करना कि मुझे पैसा कमाना है क्योंकि जब हम अपने लक्ष को इंसानियत से मनुष्यता से हटा देते हैं तो हम फिर मनुष्य नहीं रह जाती हैं हम जानबर बन जाते हैं हम इंसान नहीं रह जाते हैं जैसे कि एक छोटा सा अभी हाल ही में एक बच्चा सेलेक्ट हुआ नेट में उसको बार-बार मैं समझाता हूं कि डाक्टर बनना मेरा इस्टूडेंट है लोगों की सेवा करने के लिए डाक्टर बनना बीमारी लोगों की हटानी है पैसे तो आएंगे इसलिए प्रिस्केप्शन मत लिखना बहुत सारी दवाईयां मत लिखना कि तुमको फायदा हो कभी इस तरह का टेस्ट मत लिखना कि तुमको गुना ज्यादा तुम अगर सही रास्ते से भी चलोगे न तो भी तुमको मिल जाएगा इतना सारा इसकोप है मनुष्यता की सेवा पेसा तुम्हारा है डाक्टर बनो की लोग अपने आप तुमको सब दे के चले जाएंगे तो पवित्र विचार रखना अपने बस इंजीन पर मत करना खुदी सासन तुमको इतने सारा बढ़िया बढ़िया गाडिया तुमको देंगी इतना सारा सेलरी तुम्हारी होगी नोकर चाकर सब होंगे जुरत क्या है तुमको गलत करने इस वर ने इतना अच्छा सीधा सा रास्ता साध्यान सा सच्चा सा रास्ता बनाया है आप I.S. बनते हो, I.P.S. बनते हो, तेस की सेवा करने का मोखा मिलता है दुनिया में आपके भारत की बाद अगर करते हैं तो जो भी लोग हैं, जतनी योजनाएं हैं, जनता के लिए कीजिए काम कीजिए, कोई से ऐसा करके जाएए कि जिस दिन आप रेटायर हों तो आपको गर महसूस हो कि हाँ, इस जीवन में मैंने जो है यह अच्छे अच्छे यह यह काम कीई हैं यह महसूस ना हो, कि हमने तो यह पता लगाना पड़े कि क्या अच्छा किया था तो यह तो दो-तीन हमने एग्जांपेल दिये। हजारों पेसे हैं बच्चों हजारों पेसे हैं, कोई भी काम अपसलेट कर सकते हो, उसमें आप सिर्फ एक चीज का सावबेस जरूर करना, संसकारों का, अच्छे विचारों का, और इस चीज को हमें सायद रखना कि मैं आया हूँ, बच्चा हुआ हूँ, युबा होंगा भी मैं, फिर मैं फ्रोड होंगा, और फिर मेरी मृत्वी होगी, जिस तरह से मैं यहाँ जन्म लिया हूँ, इसी तरह से मेरी मृत्वी होगी, और जो भी सही गलत करके मैं कलट करके रखूंगा, वो साथ में मैं लेके नहीं जा पाऊंगा, वो साथ में सिर्फ मैं क्या ले जा पाऊंगा, अपनी अच्छे कर अच्छे मनुभृत्य के साथ अपने कर्म को करें यहीं मेरा आप सबसे बार बार नहीं बेदानें बच्चो लाइफ मनेजमेंट का यह जो थर्ड पार्ट है यह बड़ा महत्पूर्ण है तीनों पार्ट को आप लोग सुनें और सुनना बस नहीं हैं मैं अपने आपको तभी कि यह मحसूस करोंगा कि आपको कुछ भी मैं थोड़ी सी मदद कर पाया जब इन चीजों को अपनी जिंद्गी में आप उतारेंगे आप सही समय में सुबह उतना सुरू करेंगे सही समय में भोजन का अपना काम करेंगे सही समय में सूनी का करेंगे टाइम टिल बनाएंगे उसके कार्णिंग पढ़ाई करेंगे और लास्ट वाली जो बाते मैंने करिए कि जिस भी पेसे में जाएंगे वहां आनेस्टी से काम करेंगे तब ही मैं समझ पाऊंगा कि मेरे 600 बच्चे हैं और लाखों बच्चे 20 वीडियो को सायद फेस्बुक में और यूट्यूब में देखेंगे उमीद है कि मैं थोड़ा भी आपको अगर प्रहवित कर पाया तो मेरा भी जीवन सफल हो जाएगा थानिवाद बच्चों बाए